हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप गाइस आप अच्छे रहे हो, खुश रहे हो। class 5th का चैप्टर है 12 और सबक का नाम है zero not out. ठीक है, तो आज हम you know आज हम इस चैप्टर के क्वेश्चन Answers एंड सॉल्यूशन करेंगे। तो इससे पहले वाली वीडियो जिस पे हमने ये चैप्टर पढ़ा था वो आपने देख लिया होगा आई होप। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज। You know ये लिखा है मश्क, मश्क मतलब एक्सरसाइज। ठीक है, अब शुरू करते हैं लफ्ज़ और मायने। यह है कलदार, कलदार मतलब हिंदुस्तान में राइज अंग्रेज़ी हुकूमत का सिक्का, यानी जो अंग्रेज़ी हुकूमत की तरफ से जो सिक्का चला करता होगा, है ना। एक तो रुपया है, ठीक है, जो कि शेर शाह सूरी लाए थे फर्स्ट टाइम इंडिया में, जो आज भी चलता है, रुपया नाम है इसका। उसी तरीके से कलदार भी चलता होगा रुपये के साथ साथ। अब यह है इंतज़ामन, इंतज़ामन सोच समझ कर, ठीक। गोफन यानी पत्थर फेंकने के लिए रस्सी का बनाया हुआ फंदा, जो चारों तरफ गोल गोल घुमा सकते हैं फेंकने के लिए, ऐसा कुछ, ठीक है। हम किनार होना यानी मिलना या छूना, ठीक है। पैंतरा यानी दाव पेच, और पाँव उखड़ जाना यानी मैदान छोड़ देना या मैदान से भाग जाना, ठीक है, हार जाना ऐसा भी कह सकते हैं, हार कर भाग जाना। यके बाद देगरे, यके बाद देगरे मतलब है एक के बाद दूसरा, वन बाय वन जिसे बोलते हैं। तंबीह करना, तंबीह, नून की आवाज़ साइलेंट रहेगी, हल्की सी आवाज़ निकलेगी, है ना, तंबीह, ठीक है, यानी ताकीद करना मतलब ख़बरदार करना, ठीक है। उसके बाद बरअक्स, बरअक्स मतलब उल्टा या इसके ख़िलाफ़ या अपोजिट कह कह सकते हैं इंग्लिश में। टॉस यानी खेलने के लिए सिक्का उछाल कर बारी तय करना, ठीक है, टॉस जो होता है ना, हेड टेल। तो गाइस अब देखते हैं इसमें एक ख़ास चीज़ जो कि होती है यहाँ पर, ये रेड पॉइंट है इसमें, यानी कि मेन पॉइंट है एक। ये एक मिज़ाहिया मजमून है, मिज़ाहिया बोलते हैं कॉमेडियन, कॉमेडी टाइप का। इसका मौजू यानी इसका टॉपिक बहुत दिलचस्प है। क्रिकेट के मैच में हंसने के कुछ मौके तो आते ही हैं, लेकिन मिर्ज़ा और उनकी टीम के खिलाड़ी जिस तरह एक रन भी नहीं बना पाए, मुसन्निफ़ ने इस सूरत हाल से अपनी इस तहरीर में मिज़ाह पैदा किया है। मिज़ाह यानी कि थोड़ा सा मस्खरापन ला दिया है, है ना, हंसी हंसी वाली बात पैदा कर दी है। तो गाइस अब कार्यक्रम यहाँ शुरू करते हैं हम, जिसमें लिखा हुआ है you know question and answer. तो आप देख सकते हैं ये लिखा है, सोचिए बताइए और लिखिए। पहला सवाल है, मिर्ज़ा बैटिंग करने निकले तो उन्हें वापस ना आने की दुआ क्यों दी गई? तो गाइस अब हम you know question मैंने लिख लिए हैं वैसे, ठीक है। अब हम बात करते हैं डायरेक्टली you know guys answer. ये है गाइस जवाब नंबर पहला, ठीक है। तो आप देख सकते हैं सवाल तो मैंने पढ़ ही दिया पहला वाला। देखिए ये लिखा है जवाब नंबर एक, मिर्ज़ा बैटिंग करने निकले तो उन्हें वापस ना आने की दुआ इसलिए दी गई क्योंकि मुखालिफ टीम यानी सामने वाली टीम जो अपोजिट टीम का गेंदबाज काफ़ी लंबा तड़ंगा था, जो कि दिखने में खौफनाक लग रहा था। उसकी गेंदबाजी भी नहायत ख़तरनाक थी। ठीक है, अब गाइस देखते हैं जवाब। सवाल नंबर दूसरा, जवाब नंबर दूसरे से पहले, ठीक है, सवाल नंबर दो है, मुखालिफ टीम का बॉलर किस तरह गेंद फेंकता था? ठीक, तो जवाब देखिए गाइस, ये है हमारे पास जवाब नंबर दो है, मुखालिफ टीम का बॉलर काफ़ी लंबा होने की वजह से बहुत तेज़ गेंदबाजी करता था। वो पूरे फरलांग से भागता हुआ आता और गेंद को पूरी ताकत लगाकर फेंकता था। ठीक है इस ये कहानी है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है गाइस, देखिए ये है सवाल नंबर तीन, ये क्यों कहा गया है कि मिर्ज़ा अपना विकेट हथेली पर लिए फिर रहे थे? ठीक है, तो देखिए जवाब नंबर तीन देखते हैं। जवाब नंबर तीन, ये इसलिए कहा गया क्योंकि कहा गया है, लिख दीजिए है, क्योंकि मिर्ज़ा बहुत डर डर कर लिख देते हैं कर खेल रहे थे और बाल यानी बॉल को, वैसे उर्दू में बाल लिखते हैं लेकिन ये होता है बॉल, बॉल को है ना, उन्होंने बैट से छुआ तक नहीं था। उन्होंने तीन ओवर, यह पेश यह वाव रे ज़बर वर, ओवर गुजर जाने तक भी एक रन भी नहीं बनाया। ठीक है, असल में उनको बॉल यानी बॉल या बाल समझ में नहीं आ रही थी। तो ये वजह थी गाइस। सवाल नंबर तीन का जवाब नंबर you know तीन था। अब ये देखिए सवाल नंबर चार देखते हैं। You know that very well, ये है, इस जुमले की वजाहत कीजिए। जब अंपायर ने मिर्ज़ा को टोपी पहनाने की कोशिश की तो वो एक इंच तंग हो चुकी थी। ठीक है, तो जवाब देखते हैं सवाल नंबर चार का। तो गाइस ये लिखा है जवाब, ठीक है, चार, इस जुमले का मतलब ये है कि जब बॉलर की तेज़ रफ्तार गेंद ने मिर्ज़ा के सर में चोट मारी तो उनका सर सूज गया, जिसकी वजह से मिर्ज़ा की टोपी उनको पहनने में तंग होने लगी।
में तंग होने लगी। अब गाइस मैंने और ज़्यादा खुलासा नहीं किया है। वैसे आप एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, जितने भी मैंने ये आंसर्स बताए हैं इसमें आप थोड़ा सा हेर फेर तरमीम कर सकते हैं, ठीक है, बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, एडिशन कर सकते हैं, लेकिन वो आपका जवाब जो है, जवाब के वो सारे सेंटेंसेस मेन पॉइंट के आसपास होना चाहिए, ठीक है। और ये मैंने मेन पॉइंट लिख दिया, लेकिन आप इसमें कह सकते हैं कि उनके, उनका सर सूज गया, सर सूजने की वजह से सर का साइज़ बड़ा हो गया है ना, सर का साइज़ बड़ा होने से टोपी छोटी हो गई और इसलिए वो तंग होने लगी। इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तो आप अपने हिसाब से बढ़िया से बढ़िया लिख सकते हैं, ठीक है। देखिए सवाल नंबर पाँच देखते हैं, जवाब नंबर पाँच से पहले तो ये देख सकते हैं हम गाइस। सवाल पाँच, कप्तान ने ये तंबी क्यों की कि मिर्ज़ा के अलावा कोई रन ना बनाए? तो गाइस ये बड़ी तकलीफ देने वाली बात थी जब ऐसा बोला था उन्होंने। तो जवाब नंबर पाँच देखते हैं, कप्तान ने ये तंबी इसलिए, तंबी यानी कि ताकीद करना या ज़ोर देकर ख़बरदार करना, तंबी इसलिए की कि की क्योंकि क्योंकि मिर्ज़ा शुरू से ही विकेट पर जमे हुए थे, यानी वो आउट नहीं हुए थे, और उन्होंने कप्तान के अलावा दूसरे पांच खिलाड़ियों को आउट करवा दिया था, ठीक है, और ख़ुद एक भी रन नहीं बना पाए। तो गाइस ये इसकी वजह थी, तो ऐसा इसलिए कप्तान ने ये तंबी किया, ठीक। अब देखते हैं गाइस you know इसके दूसरे you know question का आंसर्स। तो देखिए ये तो हो गया हमारा यहाँ तक। अब आगे बढ़ते हैं तो हमें दिखता है क्या, हम बताते हैं ये जो है क्या। नीचे लिखे हुए सही लफ्ज़ों से खाली जगहों को भरिए, ठीक है। तो आप देख सकते हैं गाइस ये है wicket, toss, bat, umpire, bowler. मगर अंपायर, यहाँ पे अंपायर आएगा, का कोट इस्त्री होकर देर से आया। दूसरा है गाइस ये तय पाया कि जो टीम टॉस हारे वही बैटिंग करे। तीसरा है मुखालिफ टीम का लंबा तड़ंगा बॉलर पूरे एक फरलांग से टहलता हुआ आता, ठीक है। चौथा है वो वो बैट को पूरी, बैट यानी बल्ला जो होता है, को पूरी ताकत के साथ गोफन की तरह घुमाए जा रहे थे, ठीक। उसके बाद ये देखिए पांचवा है वो अपना विकेट हथेली पर लिए फिर रहे थे, ठीक। तो गाइस अब देखते हैं पेज, नेक्स्ट पेज पे क्या है। तो जब हम नेक्स्ट पेज पे आते हैं तो गाइस हमें ये पढ़ने को मिलता है नीचे दिए हुए मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। तो ये मुहावरा है, है ना। तो देखते हैं टल जाना यानी कोई मुसीबत चली जाना, है ना। दुआओं से मुसीबत का टल जाना आसान है या आसान हो जाता है, ठीक है। इसमें भी आप तरमीम कर सकते हैं, तरमीम का मतलब होता है चेंज कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद देखिए पाँव उखड़ जाना, इसका मतलब मैंने बताया था शुरू में, बहादुर सिपाहियों के सामने दुश्मनों के पाँव उखड़ गए, ठीक। जान हथेली पर लिए फिरना यानी कि जान की परवाह किए बगैर कोई काम करना, ठीक है। कोरोना के वक्त कई लोगों ने जान हथेली पर रखकर मजबूर लोगों की मदद की, और ये बात सही है और सच भी है।
तो गाइस ये लिखा है, एक जुमले में जवाब दीजिए और ख़ाली जगहों में लिखिए, ठीक। तो अब देखते हैं दोस्तों क्या है ये मामला। पहला है, मैच देर से क्यों शुरू हुआ? तो ये है, अंपायर का कोट वक्त पर इस्त्री ना होने की वजह से मैच देर से शुरू हुआ। तो ये एक ही सेंटेंस है, बीच में मैंने दो सेंटेंस में नहीं लिखा क्योंकि लिखा है इन्होंने एक ही जुमले में, तो एक सेंटेंस में ही लिखा मैंने, ठीक है। उसके बाद दूसरा है, टॉस के बारे में क्या तय हुआ? ये तय हुआ कि जो टॉस हारे वही बैटिंग करे। तो ऐसा है ना, अजीब गरीब फरमान हुआ था, फैसला हुआ था। तीसरा देखिए, मिर्ज़ा बैट को किस तरह घुमा रहे थे? तो गाइस एक वर्ड है गोफन, तो मैं बता चुका हूँ कैसा होता है गोफन, है ना, यानी कि एक एक पत्थर लिया, इसमें दो बांधी, इसको चारों तरफ घुमाया, ऐसे घुमाते हैं इधर उधर, उसे गोफन बोलते हैं, ठीक है ना। तो अब देखिए गाइस इसका देखते हैं, मिर्ज़ा बैट को गोफन की तरह घुमा रहे थे, ठीक। उसके बाद चौथा है, एक भी रन ना बनाने के बावजूद मिर्ज़ा का स्कोर अपनी टीम में सबसे अच्छा किस तरह रहा, ठीक। तो जिसने ये कहानी पढ़ी है उसको पता है, जाहिर है। तो जवाब है देखिए इसका, है ना, क्योंकि मिर्ज़ा आखिर तक बने रहे और वो नॉट आउट रहे, है ना। तो बस इतना सा जवाब है, एक सेंटेंस में कहा है इन्होंने, ठीक। तो इसमें आप अपनी तरफ से भी थोड़ा सा एडिशन कर सकते हैं, वरना यही लिख दीजिए। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखिए। मुतज़ाद यानी कि अपोजिट वर्ड या विलोम शब्द हिंदी में बोलते हैं। तो जीत का मैंने लिखा हुआ है यहाँ पे, देखिए, ठीक है ना। तो गाइस यहाँ मैंने लिखा हुआ है जीत का हार, ठीक है, जीत का हार, देर का जल्दी, है ना। मुखालिफ का मुवाफिक, ये लिखा है मैंने मुवाफिक, ठीक। झूठ का सच, नालायक का लायक, ना हटा दो लायक हो जाएगा। तेज़ी का देरी, है ना। टेढ़ा का सीधा, ठीक है, सीधा लिखा है ये। सख्ती का नरमी, ये नरमी लिखा हुआ है, ठीक है, नरमी यहाँ भी लिख देता हूँ मैं एक बार, नून रे नर मी मेजर मी, ये हो गया नरमी, ठीक। ज़बर लगाओ, ये लगाओ चाहे मत लगाओ, डजेंट मैटर, ठीक। पेज पढ़ते हैं गाइस, ये है 101। अब आगे बढ़ते हैं। तो भाई जब हम अगले पेज पर आते हैं तो हमें ये दिखता है बहुत ही ज़्यादा अच्छे से कि देखिए इसमें क्या है। नीचे दी हुई हर तस्वीर के बारे में दो दो जुमले लिखिए। तो गाइस देखिए, बैट, बैट के सामने ये तस्वीर है, इसके सामने लिखते हैं। एक पहला जुमला है, बैट लकड़ी का बनता है। दूसरा है, बैट का वज़न बहुत भारी नहीं होता, है ना, जाहिर है भारी होगा तो फिर खेलेंगे कैसे। तो उसके बाद पहला है ये बॉल के ऊपर है, बॉल बिल्कुल गोल होती है, ठीक है।
क्रिकेट में सबकी निगाहें बॉल पर होती हैं, तो ये बात सच भी है और सही भी। तो ये देखिए यहाँ की बात आ रही है विकेट की, ये तीन है ना, तो पहला है विकेट पर बॉल लगने से आउट होते हैं, जाहिर सी बात है जो लोग मैच खेलते हैं क्रिकेट मैच उन्हें पता है ये बात। और दूसरा है सेंटेंस इसके ऊपर, विकेट के ऊपर, विकेट गिनती में तीन होते हैं, ठीक है, तो ये एक दो तीन विकेट की गिल्लियाँ हैं ये दो, है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या है। तो गाइस देख सकते हैं नीचे दिए हुए लफ्ज़ों को उनके उस, उनके सही खानों में लिखिए। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा सिफत, सिफत यानी कि you know adjective बोलते हैं, विशेषण बोलते हैं, और फेल बोलते हैं वर्ब यानी हिंदी में क्रिया बोलते हैं और उर्दू में फेल बोलते हैं। तो गाइस कहने का मतलब यह है कि जिसके लास्ट में किसी भी वर्ड के लास्ट में ना आता है, ना आता है, ना आता है, ना आता है ये, तो वो वर्ब होता है और बाकी सब इसमें जितने भी हैं वो सिफत हैं। तो देखिए भरना, तो हम इसको पढ़ देते हैं। सिफत में ज़रख़ेज़, कलदार, पुरफिज़ा, लंबा, बेईमान, ठीक है। और इधर है सिफत में नालायक, नालायकी, खुश्क, ठीक है, झूठ, साफ। और फेल में देखिए गाइस भरना, खाना, उखड़ना, देखना, फिरना, छोड़ना, टहलना, फेंकना, निकलना, दौड़ना, और ये है गाइस संवारना, ना आ रहा लास्ट में तो इसलिए ये बाहर लिखा है, है ना, वरना हम इसमें लिखते संवारना नहीं, कुछ और होता तो संवार होता तो, है ना, इसमें लिखते। तो गाइस कहने का मतलब ये है कि ये चीज़ तो आपको समझ में आ गई। अब आप देखते हैं you know that very well. और you know fail, सिफत, ये सब क्या कहते हैं, आप जब भी इसको you know समझना चाहें तो इसको लिखें सिफत और फेल, आगे आगे लिख दें Urdu With Zia, तो ये वीडियो आपको मिल जाएगी, ठीक है। अमली काम देखिए, पांच हिंदुस्तानी खिलाड़ियों की तस्वीरें कापी में चिपकाइए और उनके नाम लिखिए। तो आज ये सब कुछ नहीं है, चलिए फिर मिलते हैं आपसे, और हमारे चैनल Urdu With Zia को सब्सक्राइब करें और उन तक पहुँचाएँ जिसको इसकी ज़रूरत है। चलिए फिर मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।